तो चलिए चलो उस स्टैक बेस्ड क्वेश्चन का सेकंड सेट शुरू करते हैं, जो कि सरमन ऑफ बनारस है, यानी कि सरमन ऑफ बनारस का सेकंड सेट शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन है क्या, फोर्थ क्वेश्चन क्या है, life, the life of mortal in this world is troubled and brief and combined with pain. मतलब मनुष्य का जो जिंदगी जो होता है ना, वो क्या होता है ना, ट्रबुल्ड होता है, यानी कि उसमें ट्रबुल्स होते हैं, ब्रीफ होता है, छोटा होता है, यानी कि एंड कंबाइंड विथ पेन, और जो है ना दुख से भरा होता है, दर्द से उसमें जो है ना दर्द का समावेश होता है, यानी कि दर्द भरा होता है। For there is no any means by which those who have been born can avoid dying. मतलब इसलिए ऐसा इसलिए कहा जा रहा है, फॉर का मतलब यहाँ पे because, यहाँ पे फॉर का फॉर के बाद जो है ना कॉमा, इसका मतलब हो जाता है यहाँ पे because. तो इसका मतलब क्या है ना कि किसी भी जिसने भी जन्म लिया है ना, वो कोई भी ऐसा जरिया नहीं है जिससे कि वो अपने मौत को अवॉइड कर सके, मौत से बच सके, यानी कि उसका मरना जो है ना, जो कोई भी जन्म लिया है ना, उसका मरना जो है ना बिल्कुल तय है। आफ्टर रीचिंग सर्टेन एज, एक समय के प्राप्ति के बाद, ठीक है ना, एक एज के प्राप्ति के बाद देर इज डेथ, मतलब एक डेथ का होना तय है। Of such a nature of living being, मतलब लिविंग बीइंग का कुछ ऐसा ही नेचर होता है कि एक उम्र के बाद जो है ना सबका मौत होना हो ही जाता है, ऐसा नेचर है। As ripe fruits are early in danger of falling, देखिए जो पका हुआ फूल फल हो जाता है, वो ये कह रहा है कि पका हुआ फल जो है ना हमेशा खतरा मन रहता रहता है किस चीज़ का, उसका जो है ना गिरने का। So the mortal when born is in danger of death. तो इसी वजह से, इसी तरह से ना जब आदमी जो होता है ना, मनुष्य भी जो होता है ना, वो हमेशा जो है ना एक डेंजर बना होता है, उसके मरने का डेंजर बना होता है। तो इस पूरे पैराग्राफ का मीनिंग ये हुआ क्या कि मनुष्य का जो जिंदगी होता है ना वो फुल ऑफ ट्रबल होता है, ब्रीफ होता है, छोटा होता है, एंड कंबाइंड विथ पेन, उसमें पेन का भी जो है ना वो दर्द का समावेश होता है उसके ज़िंदगी में। ऐसा इसलिए होता है कि कोई भी व्यक्ति जो है ना, जिस कोई ने जिस कोई ने भी जन्म लिया है उसका मरना बिल्कुल तय है। क्यों? After age death is certain, एक समय के बाद जो है ना डेथ का क्या हो जाना, हो जाना जो है ना बिल्कुल तय माना जाता है कि तत् होता ही होता है। और ये जो है ना ह्यूमन बीइंग का एक नेचर है, ये एक nature of such a nature of living being, मतलब ह्यूमन लिविंग बीइंग का जो भी जीवित चीज है ना उसका होने का, यानी कि डेथ होना उसका बिल्कुल होना तय है, ठीक है। अब देखिए क्या है, एज राइप फ्रूट, जैसा कि एक कंपैरिजन किया गया है कि जैसा कि राइप फ्रूट्स जो है ना वो क्या होता है ना, उसमें हमेशा एक खतरा बना होता है गिरने का, ठीक है ना। उसी तरह से मनुष्य का भी जिंदगी जो है ना वो एक खतरनाक, मतलब एक खतरा जो है ना उसके ऊपर जो है ना मंडराता रहता है, वो है मनुष्य का डेथ का, ठीक है। तो इस तरह से जो है ना ये बात जो है ना एक इन्वर्टेड कॉमा में कहा गया है और इसका जो है हमें जो है ना यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा जो है ना वो बंद हो रहा है, यानी कि अनकोट हो रहा है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें बताना है कि who said this, किसने ये बात को कहा है, तो गौतम बुद्धा, ठीक है। सरमन ऑफ बनारस जो चैप्टर है ना उस चैप्टर में ये बात जो है ना गौतम बुद्धा ने कहा है, ठीक है। अब देखिए whose life is troubled brief and combined with pain, किसका जिंदगी जो है ना वो ट्रबल्ड होता है, ब्रीफ होता है एंड कंबाइंड विद पेन, और उसमें दर्द का जो है ना समावेश होता है, मोर्टल यानी कि मनुष्य का जिंदगी, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, what is meaning of human being, मतलब ये जो पैराग्राफ जो कुछ भी हम लोग पढ़े हैं ना उसमें जो है ना ह्यूमन बीइंग का क्या मीनिंग होता है, एक शब्द है जिसका मतलब जो है ना ह्यूमन बीइंग होता है। इस पैराग्राफ में हमें जो है ना एक शब्द मिल रहा है जिसका मतलब जो है ना ह्यूमन बीइंग है। तो यहाँ देखिए ये जो है मोर्टल जो शब्द है ना इसका मतलब होता है ह्यूमन बीइंग यानी कि मनुष्य, ठीक है। ये हो गया। What is natural, death जो है ना वही नेचुरल है, बिल्कुल होना होना है। Which fruit fears of falling down, मतलब क्या जो पका हुआ फल होता है ना उसके, उसका जो है ना गिरने का खतरा बनता है। तो ये हो गया राइप फ्रूट्स। तो बच्चों लोग इस तरह से हम लोग चौथा क्वेश्चन कर लेते हैं और अब आते हैं हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ में बढ़ते हैं। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, mark why relatives are looking on and lamenting deeply, one by one mortals are carried off, ठीक है ना। अब इस तरह से ये बात कहा जा रहा है ना क्या कि जैसे कि हम लोग देखते हैं क्या ना कि जब रिलेटिव जो है ना, वैसे तो रिलेटिव हर दुख के बाद, यानी कि देखिए क्या होता है हर कोई जब मौत होता है ना तो रिलेटिव जो है ना उस पर क्या कहते हैं ना दुख मचाते हैं, यानी कि दुख, दुख होते हैं, दुखी होते हैं और फिर मतलब कि लैमेंट उस पर विलाप भी करते हैं। लेकिन ऐसा होता है ना क्या कि इसके बावजूद भी क्या होता है ना कि एक के बाद एक, यानी कि हर इंसान की ज़िंदगी में ना कई रिलेटिव्स होते हैं जिनका डेथ जो है ना वो देखता है इंसान, ठीक है। ये कुछ इस तरह से कहा जा रहा है कि मोर्टल जो है ना उनको जो है ना उनको मरते कोई उनको रोक नहीं सकता है। Like an oxen is led to the slaughter, जैसे उसी तरह से मनुष्य निकल जाता है जिस तरह से जैसे कि स्लॉटर में क्या होता है ना ऑक्स को ले जाया जाता है, ठीक है। यानी कि इस चीज़ को मैं फिर से समझा दूं कि रिलेटिव के बिलखने से, दुखी होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये कहने का मतलब है क्या होता है कि एक के बाद एक जो है ना उनकी ज़िंदगी से ना मनुष्य जो है ना उनके जो रिलेटिव्स जो है ना वो क्या होते हैं ना मरते चले जाते हैं। एक इंसान की ज़िंदगी में ऐसा देखने को मिलता है। और ये घटना कुछ इस तरह से होता है जैसे कि ऑक्स को स्लॉटर हाउस में एक के बाद एक ले जाया जाता है। ठीक है, इसके बाद देखिए क्या है यहाँ पे, so the world is afflicted with death and decay. तो मतलब डेथ जो है ना इसलिए ऐसा होता है क्योंकि दुनिया में जो है ना व्याप्त क्या है, किस चीज़ से ग्रसित है, वो है डेथ से, और किस चीज़ से डीके यानी कि नाश से, यानी कि नाश्वर है चीज़, और क्या है डेथ जो है ना वो बिल्कुल इम्पेरेटाइन यानी कि अनिवार्य चीज़ है। ये एक बार माना कि बिल्कुल एक नेचुरल चीज़ है। Therefore the wise do not grieve, इसलिए जो भी ज्ञानी लोग होते हैं ना वो don't grieve, they do not grieve, उस पर जो है ना वो ग्रीव नहीं करते, यानी कि उस पर जो है ना दुख नहीं, ज़्यादा दुखी नहीं होते हैं। Knowing the terms of the world, यही जो है ना वो सिद्धांत है, यही जो है ना टर्म्स है दुनिया का, ठीक है ना, यही रीत है, ठीक है। इसको इस तरह से कर सकते हैं, दुनिया की इस रीत को हर किसी को जो वाइज है ना वो जानते हैं अच्छे से। अब देखिए क्या है, find the word that means expressing sorrow. हमें एक ऐसा वर्ड जो है ना इस पैराग्राफ में दिया हुआ है जिसका मतलब जो है ना सॉरो होता है। तो देखिए क्या है, वो जो है ना लेमेंटिंग हो गया, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे लेमेंटिंग, ठीक है। What happened to man in the in the paragraph, paragraph में कहा जा रहा है कि मनुष्य के साथ क्या हो रहा है। The man यानी कि mortal are carried off by one by one, ठीक है ना, मतलब कि मनुष्य को जो है ना एक के बाद एक मनुष्य जो है ना वो क्या हो जाता है ना मरता चला जाता है इस धरती पे, ठीक है। उसके बाद क्या है, who have accepted the truth that death is common to all, only wise, wise person जो है ना इस चीज को ना एक्सेप्ट कर लेता है कि death is common to all. What is afflicted with the death and ठीक है, मतलब वर्ल्ड, यहाँ पे देखिए क्या है, वर्ल्ड जो है ना that is afflicted with the with the death and decay, यही है इसका आंसर। चलिए इस तरह से हम लोग बच्चे लोग इस पे जो है ना पांच क्वेश्चन जो है ना इस चैप्टर से कर लेते हैं। Thank you बच्चा लोग।